हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CUET 2022 के जो आपके एग्ज़ाम है इसके बारे में, ठीक है। और इसमें मैं आपको डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट जो आपका हिस्ट्री है, जिस बच्चे ने भी डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट यानी डीएससी में हिस्ट्री सब्जेक्ट को चूज़ किया हुआ है उसके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें मैं आपको पहले चैप्टर से यानी एनसीईआरटी का जो पहला चैप्टर है ईंटें मनके और अस्थियाँ, इससे आपको MCQ क्वेश्चन कराने वाला हूँ, ठीक है। आपको वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है। और देखिए CUET के लिए हमने टेलीग्राम पे एक नया ग्रुप बना दिया है, आप इस ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। ये आपके सामने लिंक है, इसको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से ज्वाइन हो सकते हो, या फिर आप सिंपल सर्च करो। आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे जाके CUET ESP बिना स्पेस के एक साथ ये लिख देना है CUET ESP, आपको अपना ग्रुप मिल जाएगा, आप उसमें ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। नया ग्रुप है, कल ही बनाया है। और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप। आपको कुछ डाउट हो तो आप वहाँ पे बात कर सकते हो, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में जो हिस्ट्री का एनसीईआरटी का बुक वन का जो पहला चैप्टर है ईंटें मनके और अस्थियाँ, इसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। इस चैप्टर का आपको पता है एक नया नाम भी है, नया नाम जो है ये है the story of the first cities Harappan archaeology. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, आप क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखना है आप सभी को, और उसके आंसर को खुद से करने का प्रयास करना है, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है वो कब हुई। ऑप्शन में है 1920, 21, 22 और 25। तो I hope आप सभी को पता होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी कि 1921। क्या हुआ था कि भाई खुदाई हो रही थी रेलवे ट्रैक बिछाने के लिए, तब वहाँ पे कुछ ईंटें मिली। उसके बाद ऐसा महसूस हुआ कि यहाँ पे कोई सभ्यता है, तो और गहनता से जब उसका अध्ययन किया गया तब पता लगा कि यहाँ पे एक बहुत ही पुरानी यानी प्राचीन सभ्यता रही है। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की जानकारी के मुख्य स्रोत क्या है। ऑप्शन है धार्मिक ग्रंथ, खुदाई में प्राप्त हुए अवशेष, धातु के बर्तन या स्थापत्य कला। इनमें से कौन सा है जो सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है? तो उसमें है खुदाई में प्राप्त हुए अवशेष, क्योंकि ये सबसे प्रारंभिक अवशेष हैं, प्रारंभिक सोर्स कह सकते हो आप। सबसे पहले सोर्स जो थे वो खुदाई में मिले हुए अवशेष थे, जिसके बाद हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी मिली थी। तो बी ऑप्शन यहाँ पे भी अपना सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका है, तीसरा क्वेश्चन ध्यान से देखिए कि हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे वो किस धातु से परिचित नहीं थे। तो जो हड़प्पा के जो लोग थे वो लोहे से परिचित नहीं थे, क्योंकि लोहा जो है आपको वैदिक सभ्यता जब आप पढ़ते हो हड़प्पा के बाद, तो वैदिक सभ्यता में जाके लोहे के बारे में जानकारी मिली थी, ठीक है। लेकिन हड़प्पा के लोग जो थे वो इसके बारे में नहीं जानते थे। तो इंपॉर्टेंट है, पेपर में हो सकता है ये क्वेश्चन पूछा जा सके। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो ये किस देश में है? तो देखिए आज के समय की बात करें तो ये पाकिस्तान में है, ठीक है। उस समय क्या होता था, भारत एक होता था, यानी पाकिस्तान बंटवारा वगैरह नहीं हो रखा था, तो वो भारत का हिस्सा ही था। लेकिन आज के समय में ये पाकिस्तान का हिस्सा हो गया है।
हड़प्पा की जो खोज है इसका श्रेय किसे जाता है? ठीक है, हड़प्पा की खोज जो है उसका श्रेय किसे जाता है? ऑप्शन में रखाल दास बनर्जी, दयाराम साहनी, जॉन मार्शल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका श्रेय जो है वो दयाराम साहनी को जाता है। अब देखिए यहाँ पे हड़प्पा की खोज की बात कर रहे हैं, हड़प्पा सभ्यता की बात नहीं कर रहे। हड़प्पा मतलब जो हड़प्पा नामक शहर था या नगर आप कह लो, उसकी खोज की बात चल रही है। ठीक है, तो क्वेश्चन को थोड़ा बारीकी से समझते हुए चलना। मृतकों का टीला, ये जो है इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? ठीक है, तो मोहनजोदड़ो जो था वो मृतकों का टीला से जोड़ के इसे देख सकते हैं हम, तो इसका ऑप्शन जो है यहाँ पे बी जो है वो ठीक हो जाएगा। अगला है कि मोहनजोदड़ो जो है इसकी खोज का श्रेय किसको जाता है? तो आर डी बनर्जी जो थे, जिनको रखालदास बनर्जी कहते हैं, इनको जाता है श्रेय इसका। इंपॉर्टेंट है, थोड़ा याद करते चलना, ये क्वेश्चन पेपर में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड़प्पा संस्कृति के लोग जो थे इनके द्वारा सिंचाई के लिए किन साधनों का इस्तेमाल किया जाता था? ऑप्शन में है नहर का, कुएं का, जलाशय का या फिर सभी का। तो देखिए आंसर में सभी हो जाएगा क्योंकि तीनों ही चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता था। अगला है कि हड़प्पा जो है ये डैश नदी के तट पे। देखिए ये हो सकता है बहुत सारे बच्चे यहाँ पे तुरंत ही इसको देखते ही सिंधु नदी कर दें, पर ये गलत है, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा पेपर में पूछा जाएगा। हड़प्पा जो शहर है, नगर है, वो कौन सी नदी के तट पे है? तो वो है रावी नदी के तट पे। ठीक है, सिंधु मत करना भूल कर भी, नहीं आपका मार्क्स कट जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि कालीबंगन जो है ये वर्तमान में कौन से स्टेट में स्थित है, कौन से राज्य में स्थित है? ऑप्शन में है यूपी, एमपी, राजस्थान, गुजरात। तो आप सभी जानते हैं कि राजस्थान में है कालीबंगन। ठीक है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो जो है वो कौन सी नदी के तट पे स्थित है? तो अब मोहनजोदड़ो आया तो अब आपको सिंधु लगाना है। ठीक है, सिंधु नदी के तट पे है, इंपॉर्टेंट है। अगला है कि हड़प्पा अथवा सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु क्या है? तो जो हड़प्पा की जो मुहर थी ना, मुहर मिली है, ऑप्शन ए ये है सबसे विशिष्ट पुरावस्तु, यानी कि आपका ऑप्शन ए जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड़प्पा की जो मुहर थी वो डैश पत्थर से बनाई जाती थी, यानी किस पत्थर से बनाई जाती थी? ऑप्शन ध्यान से देख लो एक बार। तो ये सेलखड़ी नामक पत्थर से बनाई जाती थी। ठीक है, सेलखड़ी जो है एक मुलायम पत्थर होता था, इससे बनाई जाती थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पुरातत्वविद जो है वो डैश शब्द का प्रयोग पुरावस्तुओं के ऐसे समूह के लिए करते हैं जो एक विशिष्ट शैली की ओर, देखो जो एक विशिष्ट शैली की ओर इशारा करे उसको हम क्या बोलते हैं? संस्कृति बोलते हैं। ठीक है, एक कल्चर है ये। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं। पूरी एनसीईआरटी को निचोड़ दिया है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं बनेंगे। ठीक है, तो इसे बिल्कुल ध्यान से देखकर याद करके आपको जाना है। अगला क्वेश्चन है कि मिट्टी के हल के प्रतिरूप कहाँ मिले? मिट्टी के हल जो है इसके प्रतिरूप कहाँ पे मिले? तो ये मिले चोलिस्तान और बनावली में। ठीक है, याद रखना है, चोलिस्तान और बला-, बनावली। अगला है कि नहरों के कुछ अवशेष डैश से प्राप्त हुए हैं।
ठीक है, तो अफगानिस्तान में जो शोरतू, अफगानिस्तान में जो शोरतू घई है, ठीक है, शोरतू घई, यहाँ से नहर के अवशेष मिले हैं, तो ये आपको रट लेना है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है कि जुते हुए खेत के सबूत जो है वो कहाँ से मिले हैं? तो जुते हुए जो खेत थे ये राजस्थान में जो कालीबंगन है यहाँ से मिले हैं, यानी कि अपना ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा। ये बिल्कुल आप इसको नोट कर सकते हो, याद कर सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि धोलावीरा जो है वो किस राज्य से संबंधित है? ठीक है, धोलावीरा जो है वो तो ये गुजरात राज्य से संबंधित है, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पहला खोजा गया स्थल क्या है? सबसे पहले खोजा गया, तो सबसे पहले हड़प्पा खोजा गया था और इसी के नाम पे ही तो उसको हड़प्पा सभ्यता कहा जाने लगा था, ठीक है, तो याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय पुरातत्व का जनक जो है वो किसको कहा जाता है? तो जो कनिंघम है, अलेक्जेंडर कनिंघम, इसको कहा जाता है भारतीय पुरातत्व का जनक। इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। मोहनजोदड़ो में बस्तियां जो थी वो कितने हिस्सों में विभाजित थी? तो दो हिस्सों में विभाजित थी। वो दो हिस्से कौन से थे आप मुझे कमेंट में बताइए। मैंने चैप्टर में आपको सब कुछ विस्तार में बताया, ठीक है, तो आप मुझे कमेंट में बताइए और ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे अनूठी विशेषता, यानी सबसे मतलब बिल्कुल अनूठी, जो बिल्कुल स्पेशल आप कह सकते हो, तो वो है जल निकास प्रणाली, जिसके लिए ये सभ्यता बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है कि हड़प्पा सभ्यता में सड़कें और जो नालियां थी वो कौन सी पद्धति के अनुसार बनाई गई थी? तो ग्रिड पद्धति, यानी एक जाल बन जाता था। सड़कें जो थी समकोण पे एक दूसरे को काटती थी, चौड़ी सड़कें होती थी और नालियां भी कुछ इसी तरीके से थी, ठीक है, तो एक ग्रिड बनता था, एक जाल बनता था। डैश और डैश में पूरी बस्तियां किले बंद है, तो देखिए धौलावीरा और लोथल जो है यहाँ पे जो बस्तियां मिली हैं वो किले बंद मिली हैं। मोहनजोदड़ो का निचला शहर डैश भवनों का उदाहरण है, तो यहाँ पे आवासीय जो भवन होते हैं इसका उदाहरण है, ठीक है। मोहनजोदड़ो जो जो निचला शहर है उसको आवासीय भवन का उदाहरण कहा जा सकता है। मोहनजोदड़ो में कुएं मिले तो वो कुओं की संख्या कितनी है? तो अप्रोक्स में वो सात सौ है, यानी लगभग सात सौ कुएं जो है वो मोहनजोदड़ो से मिले हैं, ठीक है, तो याद रखना है। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि हड़प्पा के जो बाट होते हैं, ठीक है, हड़प्पाई जो बाट थे वो कौन से पत्थर से बनाए जाते थे? तो चर्ट नामक पत्थर से सामान्यतः ज्यादातर जो बाट थे वो बनाए गए थे। ये आपके एक बार सीबीएसई में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, पिछले एक दो साल में ही आया हुआ क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाजा पक्षी डैश था, हाजा पक्षी, ये बहुत डीप बनाया हुआ क्वेश्चन है, आपको एनसीईआरटी में मिलेगा अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो। मोर जो है इसको हम हाजा पक्षी कहते हैं। अगला है कि मेसोपोटामिया के लेख डैश को नाविकों का देश कहते थे, ठीक है, तो जो मेलुहा है इसको नाविकों का देश कहते थे, मेसोपोटामिया के जो लेख हैं उसके अनुसार। एक है कि मगान, मगान नामक मगान जो नाम है वो किस क्षेत्र के लिए यूज किया जाता था? तो ये ओमान जो है जहां से तांबा आता था, ओमान से क्या लाते थे? तांबा लाते थे, इसके लिए यूज किया जाता था।
नेक्स्ट है कि फयांस आपको पता है महंगा होता था, फयांस के जो लघु पात्र हैं, छोटे जो पात्र मिले हैं वो डैश से प्राप्त हुए हैं। कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो अब ये महंगे हैं तो जाहिर सी बात है नगरों से ही प्राप्त होंगे, तो मोहनजोदड़ो हड़प्पा यहाँ से प्राप्त हुए, आप सीधा सीधा इसे लगा सकते हो। नेक्स्ट है कि डैश एक छोटी सी बस्ती थी जो पूरी तरह से शिल्प उत्पादन कार्य में संलग्न थी। तो जो चहुंदड़ो है, चहुंदड़ो जो है ये शिल्प वाले काम में लगी हुई थी, ठीक है, यहाँ से काफी सबूत मिले हैं। निम्नलिखित में से क्या शिल्प कार्य के अंतर्गत नहीं आता? तो देखिए मनके बनाना आता है, धातु कर्म भी आता है, मुहर और बाट बनाना भी आता है, लेकिन शिकार करना नहीं आएगा, या आखेट संग्रह इस तरह की चीजों में आएगा, ठीक है। तो शिकार नहीं है तो अपना बी ऑप्शन जो है यहाँ पे हमें ढूंढना था। अगला कि निम्नलिखित में से क्या मन के निर्माण में उपयोग में लाया जाता था? ऑप्शन है कार्नीलियन, जैस्पर, क्वार्ट्ज, सेलखड़ी, तांबा, कांसा, सोना, शंख, फयांस, पक्की मिट्टी। तो सभी चीजों का इस्तेमाल किया जाता था मन के बनाने में। तो आंसर अपना क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है कि छेद करने के उपकरण जो हैं वो कहाँ से मिले हैं, ठीक है, तो लोथल में भी मिले हैं, चहुंदरों में भी मिले हैं, धोलावीरा में भी मिले हैं, तो यानी कि आप कह सकते हो कि उपरोक्त सभी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है कि डैश एक मुलायम पत्थर है, ठीक है, कौन सा इनमें से एक मुलायम पत्थर है? तो सेलखड़ी जो है ये एक मुलायम पत्थर है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे पेपर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी बस्तियां समुद्र तट के समीप है? तो नागेश्वर और बालाकोट, ये आपको याद होना चाहिए, ये समुद्र तट के किनारे, आप मैप में देख सकते हो, ठीक है। चैप्टर में जो मैंने पढ़ाया हुआ है वहाँ पे मैप की वीडियो बनाई थी एक, उसमें भी बताया हुआ था, ये पेपर में पूछा जाता है, इसलिए मैंने स्पेशल इसको कहा था कि ये दोनों याद रख करके जाना है। अगला है कि पुरातत्वविदों ने किस क्षेत्र से मिले साक्ष्यों को गणेश्वर जोधपुरा संस्कृति का नाम दिया है? तो जो खेतड़ी है, ठीक है, राजस्थान खेतड़ी, खेतड़ी से जो साक्ष्य मिले हैं इसको कहा गया है गणेश गणेश्वर जोधपुरा संस्कृति का नाम दिया गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि ओमान से क्या लाया जाता था? तो मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि तांबा लाया जाता था ओमान से, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। नेक्स्ट है कि भारतीय पुरातत्वविद सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल जो है, इन्होंने दुनिया के सामने सिंधु घाटी की एक नवीन सभ्यता की खोज की घोषणा कब की थी? तो ये 1924 में की थी। इन्होंने दुनिया के सामने ये रख दिया था कि भाई विश्व की एक प्राचीनतम सभ्यता की खोज हो चुकी है, जिसे हड़प्पा सभ्यता कहा गया था, ठीक है। इसके बाद है कि ये क्वेश्चन आया हुआ है आपके पेपर में और ये आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। The story of Indian archaeology, ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो एस एन राव, ठीक है, S N Rao, S N Rao के द्वारा लिखी गई है। अगला है कि पुरा स्थल के स्तर विन्यास को पूरी तरह से किसने अनदेखा करा? तो जॉन मार्शल थे, ठीक है। इन्होंने स्तर विन्यास से क्या मतलब है कि देखो खुदाई, वो एक समान खुदाई की बात करते थे, जबकि स्तर यानी कि कई परतें होती है जमीन में, उन परतों को स्तर विन्यास कह सकते हैं। इस तरीके से खुदाई करनी चाहिए, एक परत मान के, दूसरी परत मान के, तीसरी परत मान के नीचे की तरफ। लेकिन ये क्या था, एक समान खुदाई की तरफदारी करते थे।
अगला है कि निम्नलिखित में से 1944 में भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल बने थे, कौन बने थे? ध्यान से देखो option, S N Rao, John Marshall, R E M Wheeler या इनमें से कोई नहीं। तो आप, आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे सी, जो व्हीलर थे ये बने थे, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने समान क्षैतिज इकाइयों के आधार पर खुदाई की बजाय टीले के स्तर विन्यास का अनुसरण करने को सही माना था? तो व्हीलर ने माना था। देखिए क्या था कि पहले क्या माना जाता था कि जैसे मान लो ये एरिया है, ये एरिया है कोई, तो यहाँ पे एक समान मतलब इस तरीके से लगातार खुदाई करते जाओ, तो ये जो तरीका गलत है। आर एम व्हीलर ने कहा ऐसे नहीं होना चाहिए, बल्कि मान लो ये कोई एरिया है तो यह इसे चरण मान के पहले इतना खोदो, फिर उसके बाद में और खुदाई करो, इसे बोलते हैं स्तर विन्यास, फिर और खुदाई करो यानी नीचे की तरफ। तो ये स्तर होते हैं, पहला स्तर, दूसरा स्तर, तीसरा स्तर, चौथा स्तर, इस तरीके से, ठीक है। तो ये समझना है आपको। अगला है कि हड़प्पा सभ्यता की धार्मिक प्रथा के बारे में जानकारी कैसे मिलती है? मातृदेवी की मूर्ति से यस मिलती है, शिव की मुहर पर मिला चित्र, जो शिव का चित्र मिला है मुहर पे, ये भी है बिल्कुल। वृक्ष और प्रकृति पूजा करते थे, ये भी सही सबूत है उसका। तो हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि शमन कौन थे? तो ये मैं आपको लिख के बता रहा हूँ शमन कौन थे, आप समझ लो। देखो शमन ऐसे महिलाएं या पुरुष होते थे जो मतलब वो कहते थे कि हमारे पास ऐसी शक्ति है जिससे हम जादुई शक्ति कह लो, जिससे मतलब वो इलाज वगैरह कर सकते हैं और दूसरी दुनिया के जो लोग हैं उनसे संपर्क कर सकते हैं, ऐसा ये दावा करते थे, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला है कि एस एन राव द्वारा लोथल में खुदाई का आरंभ कब किया गया था? तो ये हो जाएगा आपका 1955 में, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अगला है कि हड़प्पा सभ्यता के किन देशों के साथ व्यापारिक संबंध थे? तो देखिए ईरान के साथ थे, इराक के साथ थे और मिस्र के साथ थे, यानी सी ऑप्शन अपना हो जाएगा सही। अगला है कि लोथल जो है वो कौन से राज्य में है? तो ये गुजरात में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आप इसे कह सकते हो, पूछा जाता है, लोथल से रिलेटेड क्वेश्चन काफी आते हैं। नेक्स्ट है कि राखी गढ़ी कहाँ पे है? तो ये हरियाणा में है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है, ये आपसे पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल रटने हैं और पेपर में आ सकते हैं, ठीक है। और आपको हमारी वेबसाइट पे नोट्स मिल जाएंगे इसके MCQ वगैरह के, तो आप Eklavya study point dot com जो है गूगल पे सर्च करके हमारी वेबसाइट में जा सकते हैं, कैटेगरी बनवा दी जाएगी आपके लिए, आप वहां पे जाके सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को, जय हिंद, जय भारत।